स्वालो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में तो दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप घर बैठे खुद से किस प्रकार से दिभ्यान सर्टिफिकेट के लिए आवेदन कर सकते हैं और साथ ही साथ जो यूडी आईडी कार्ट के लिए कितने प्रकार सकते हैं और वी मैं आपको वीडियो में बता दूंगा अभी बजा आएगा ना विडियो तो दिभ्यान सर्टिफिकेट आउलाइन करने के लिए आपको जो किसी भी प्रावजर कुझे ओपन कर लेना है उसके बाद आपको सर्च करना है स्वालंबन ठीक स्व स्वालंबन सर्च करने के बाद आपको जो इंटर प्रेस करना है इंटर प्रेस करते हैं जो पारी वेफशेट आते हैं www.swalambancard.gov.in तो आपको बता दे कि यह एक नेशनल साइट है जिसके जरी आप किसी भी स्टेट से हैं आप जो इस सर्टिफिकर्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं और यहां जो पाहली निखा है कि यूनिक डिशेबिलिटी आइड यानि कि यूडी आइडी और इस पे आप जो आपको क्लि करना है जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो इस तरीके का डैसबोट खुलेगा यहां आप देख सकते हैं कि परस्नल डिटेल डिसेबिटी डिटेल इंप्लाइमेंट डिटेल और आइडेंटिटी डिटेल यह चार इस्टेप आपको फिलक करने हैं और उसके एकशिर पादरार काड में फ्रिटें होता है किसी का मीडल में सर्भी सब ओता है तो जो है आप जोब यहां पर बरिये जो भी उसका फर्क्नम फर्टेम इंगलिसमें बरिये मीडलने में ल terrorism को भी आप फर सकते हैं ठ कर्कद explains कि अब दूर्शक करते हैं और जैसे आप इस पेस देंगे तो यह जो है आटमेटिक हिंदी में आ जाएगा टिक उसके बाद यहां पर अप्लिकेंट फादर नेम डालना है तो यहां मैं आपको बता दूँ कि अधर कोई महिला भी अधर भी वाहिद भी है तो आप उसके पीता का ही नाम जो है डालेंगे आगे मैं उसके पती का नाम कहां डालना ही है मैं आपको बता दूँगा तो आप यहां पीता का नाम डालेंगे और यहां आवेदर के पीता का नाम हिंदी में डालना है तो आप इंगलिस में टाइप करेंगे और जैसे आप इस पेस देंगे तो हिंदी में आ जाएगा यहा यहां जो एसलिक्ट कर लेता हूं और अभी यह कम्प्लिट हो गया ठिकाट डिटर भर्थ ओ गया उसके बाद यह जो है ऑटुमेटिक कालकुलेट हो इसके बाद यहां पर आप जैसे आप मैरेट करेंगे तो उनके बाद इसके पास इस पास इन खुल जागा यानि कि पती का नाम तो यहां पर पर जो मैं उनके पती का नाम डाल देता हूं उसके बाद यहां देख सकते हैं कि relation with speed upto do यानि कि person with disability तो मैं आपको बता दो कि आप जिसके नहीं भी apply कर रहा है और वही जो है विकलांग है यानि कि आपने आवेदक में यहां जो बिकलांग विकति उनी का नाम डाला है तो यहां पर जाकर आप जो है यहां self पर select कर लेंगे लेकिन अगर आपने आवेदक किसी और का नाम डाला है और विकलांग कोई और है तो आप यहां जाके आपको मिल जाएंगे उसके बाद यहां आप देख सकते हैं कि लिखा है फोटो यानि कि यहां जो आवेदक का फोटो होना चाहिए और वो जो अगर आपका फोटो जो है यह जो क्रेटरिय इसको पार कर देता है तो इसके लिए आपको सिंपली इस वाली वेफसाइट पर आ जाना है जिसका नाम इसीरी साइज और इसमें जो है आपको यहां पर सेलेक्ट कर लेंगे तो यहां मैं आप 800 सेलेक्ट कर लूँगा और उसक आपको और पर होनका फोटो अप्लोट कर देना है तो आपको फोटो अप्लोट करतेता हूं सको यां पर देख्gendeतर ही के लिखा है कि पर स्कते हैं लेकिन फश्ट राइन पर हंदी में यहां पर टाइब करेंगे तो मैं यहां हिंदी में भी हिंदी में टाइब करना है स्लिक्ट करना है उसके बाद यहां विलेज आप सेतक पransaires न सु है और मिलेज उप्रपर दीजिए सनक्रिंट करने के बाद एक नहीं बालाद एक गईखे लिछा है पूर एड्रेस प्रूफ यानि कि आप एड्रेस प्रूफ के तौर पर क्या डॉकुमेंट देना चाहते हैं तो यहां आपको तमाम डॉकुमेंट मिल जाएंगे जैसे कि वाटर बीर वोटर राइडी वाइकन रेश्टेशन टेलीफॉन से लंकर रव्यूजिस्ट रासन लिए तो लिए उसके बाद जो अधार कर लिए तो मैंने जोए इनका अधार यहां पर अपलोड कर देता हूं और अधार यह देखी अप्लोट हो गया है उसके बाद अगर आपका जो है यह एड्रेस फॉर कोर्स्पोंडेंस जो है पर मैं टिक कर देंगे तो सहरा का सारा जो है यहां पर कॉपीपेश्ट हो जाएगा और यहां प्ले सिलेक्ट हाइस्ट क्वालिफिकेशन में आप यहां क्लिक कर देना है जैसे आप आ जैंगे दूसरे बाले इस पर दूसरे स्टिफ चेपब मैं किया और किस ने किया था तो चुकि इंका जो पहनी बार अविकार आवेदां को यहां जो मैं नोग कर दूंगा उसके बाद disability टाइप न्यादक सती इस्टार बना तो भरना अकम पर सरी है यानि कि आप जो disability किस टाप के blindness है यहां देखें ब्लैंडनेस भी दिया है तो आप यहां पर disability को disẹb année में जाकर उनका disability आप जो है किई तैप फीडिशेलिटी के से हैं अगर अगर अदो थिखन रहें अब स्क्राइब करते हैं इस जो जितने वी हमारे विदी पार्स हैं ये सब यहां पर हैं वह इसको छोड़ भी सकते हैं एप सकते हैं तो मैं मुझे पता है तो मैं यहां छोड़ी करेता हूं भी 17 और फोट ऊप्टाब्ल खोड़ दे ना पोडे कर देना है जैसे अपने इसपर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप आजाएंगे ठाड़ी स्टेप पर ठाड़ी स्टेप में आप से पुछेगा कर दूंगा जा कर दूंगा जैसे प्लिक करता तो उसके बाद आपको सामने मिलेगा आप यहां भी तमाम लिश्ट खुल जाएंगी यहां भी मैं आधार सेलेक्ट करनूगा और यहां पूछेगा कि आधार नंबर आप फिलब कर सकते हैं छोड़ भी सकते हैं कोई दिक्खत नहीं है उसके बाद यहां जो करने के बाद आपको यहां सिंपली पर क्लिक कर देना है जो भी आपने जो बरात हो जो यह आपके साब ने आपको फूल करा जाएगा और उसके बाद जैसे आपने जाएंगे तो यहां पूछेगा कि कंफर्म अप्लिकेशन और इडिट अप्लिकेशन तो अगर आप इसमें अगर जैसे आप देखते हैं और पूछ आप जो यह बर दिये हैं तो आप उसे जाकर यहां इडिट अप्लिकेशन पर इडिट कर सकते हैं और अगर आप डायर देखलीन तो आप्लिकेशन पर चीक कर देंगे अपूछए कंफर्म अप्लिकेशन लिए अप अजो एक पूचहए कर डिसक्रिप्शन में कि इस एप्लिकीसम फिर्ट लागं इस थारदी प्लिक करें गें तो आप साबमी तरह लेता । सब्सक्राइब कर सकते हैं तो अभी के वीडियो में आपने सिखा कि आप किस प्रकार से आवेधन कर सकते हैं और जब आवेधन कर लेंगे आवेधन की कॉपी लेकर और रिशिप्ट लेकर और साथ में आधार काड लेकर आपको जाना सेमू आफिस वहां आपको जाच करवानी है और जाच में जो भी विकलांग ता पाई जाती आपको रिपोर्ट लग जाएगी और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा कि आप किस प्रकार से घर बैठी यूडी आईडी काड और विकलांग सेटिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं तो अगर आपके वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियो को एक लाइक कीजिए और साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो मिलते हैं नेक्ट टाटा गुडबाई गया